ओ, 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 हम चल पड़े हैं, रास्ते खुलते गए, मंजिलें मिल रही हैं, अजनबी जुड़ते गए, जाना है बहुत दूर, अनजान है राहें।
हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल everyone, welcome to beats of life with Yashika, धड़कन जिंदगी की। लौट आई हूँ मैं एक नए एपिसोड में, एक नई कहानी, एक नए किरदार के साथ। ये वो इंसान है जो अपनी रियल life में बहुत पॉजिटिव रहती हैं, पॉजिटिव वाइब स्प्रेड करती हैं। शी इज़ ऑलवेज स्माइलिंग। जहाँ भी भी ये जाती हैं, इनका एक ऐसा ऑरा है कि आपका दिन अगर बुरा भी जा रहा होगा, आप इनको देख के खुशी महसूस ऑटोमेटिकली करेंगे। So please welcome Mrs Tulsi Joshi, जिनका करियर भी अपने आप में एक inspiration है। इतने सालों से वो politics में रही हैं और उसके अलावा रियल life में भी ये पॉजिटिविटी स्प्रेड करती हैं अपनी स्माइल के through. Welcome to the show ma'am.
Thank you.
तो जनता को ज़्यादा इंतज़ार ना कराते हुए सीधा चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। तो हर काम को करने के पीछे कोई motivation होता है, कोई स्टार्टिंग पॉइंट, कोई किक होता है। तो what made you join politics, what made you choose politics as a career, because it's very difficult out there to work for so many hours constantly for the public, within the public.
Uh, actually I was in a corporate and I worked for 20 years. 20 साल का मेरा experience रहा है कॉर्पोरेट का। So I was in HR. तो एचआर में we do so many multiple responsibilities हम लोग हैंडल करते हैं, जिसमें there is one of the aspect is C S R. C S R के अंडर हम जो झुग्गी क्लस्टर या, अ, ऐसे जो नीडी लोग हैं उन लोगों को हम एजुकेशन देना, उस तरह की चीज़ें करते थे। वहाँ से मुझे motivation लगा, मिला और मुझे लगा कि I should start something my own, चाहे वो एनजीओ के माध्यम से था, चाहे वो पॉलिटिकल सिस्टम के माध्यम से था। तो एनजीओ के साथ मैं जुड़ी इनिशियली और उसके बाद फिर then I switch, uh, to politics. मुझे लगता है नहीं थोड़ा सा और करना है, तो उसके लिए मुझे लगता है कि I have to be a part of the system. तो उस सिस्टम का हिस्सा बनने के लिए I start, uh, working with the political party और फिर हम धीरे-धीरे करके bjp, uh, जो हमारी पार्टी है उसको हमने ज्वाइन किया and I start working a social work.
So जैसा कि आप कह रहे हैं कि आपने 20 साल पहले कॉर्पोरेट में काम किया, so corporate job is 9 to 5, एक बंधा हुआ टाइम है कि आप इस टाइम ऑफिस जाओगे, इस टाइम ऑफिस से छुट्टी हो जाएगी। But in politics it there is no fix time कि आप बाहर जाते हो, आने का कुछ पता नहीं है कि कितने घंटे करना पड़ेगा काम, 12 घंटे, 13 घंटे, कई बार 18-18 घंटे भी लोग कॉन्स्टेंटली उस पर काम करते हैं। And people say, I have heard it many times, it's difficult for women out there to be in politics. इस बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए, यू आर एब्सोल्युटली राइट कि नाइन टू फाइव जॉब रहता है, बट मुझे लगता है कोई भी प्रोफाइल में ऐसा नहीं होता कि नाइन टू फाइव तो ठीक है, हम ऑफिस में बैठे हैं nine to five, but beyond that, अ, बड़ी सारी चीज़ें हैं जो हमें ऑफिस आवर्स के बाद भी करनी रहती हैं इन कॉर्पोरेट। रही पॉलिटिकल सिस्टम की बात, तो जब हम कॉर्पोरेट में आए तो कॉर्पोरेट छोड़ के जब हम पॉलिटिकल सिस्टम में आए तो वहाँ पर ऑफकोर्स वर्किंग नाइन टू फाइव तो नहीं रहती। Any time people will approach you, any time people will call you. They call you रात में दस बजे वो फ़ोन करते हैं या बारह बजे फ़ोन करते हैं, एंड द क्वेश्चन कम्स कि मैडम सोए तो नहीं थे। So of course if they called up and I picked up the call तो of course I am not sleeping. और या मैं उनकी कॉल से उठी तो कहीं चोरी हो गई, कहीं कुछ हो गया, किसी भी समय कोई भी कॉल हम पे आता है, इट्स नॉट अबाउट नौ बजे दस बजे, रात को कितने भी बजे आता है। अगर कोई भी सोसाइटी का उस एरिया का व्यक्ति अगर, अ, समस्या में है तो वो हमें अप्रोच करता है और हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है उसको जवाब देना, और हम उसको जवाब डेफिनेटली उसको रिस्पॉन्ड करते हैं। सो टाइम का कोई इसमें वो नहीं है। और जो आपने कहा कि टाइम कैसे मैनेज करते हैं, मुझे लगता है चाहे आप कॉरपोरेट में हैं, चाहे आप फैमिली लाइफ में हैं, चाहे politics में हैं, चाहे सोशल लाइफ में हैं, time management is really important thing. और टाइम मैनेजमेंट अगर आपका अच्छा है तो definitely you can achieve anything and you can do anything.
Kudos to you कि आप इस लाइन में इतने टाइम से इतने अच्छे से काम कर रहे हैं, बिकॉज जैसा कि मैंने आपका प्रोफाइल भी देख रही थी, deputy chairman, chairman, uh, S, uh, municipal corporation के अंदर, देन आपका निगम पार्षद का करियर भी रहा, अभी आप विधानसभा में भी काफ़ी काम करते हो, अपने एरिया में भी काफ़ी एक्टिव हो। तो एक इंटरकनेक्टेड क्वेश्चन ये कि अभी जैसे पीछे मेंटल हेल्थ मंथ भी निकला है अक्टूबर में, एंड हमारे आजकल के यंगस्टर्स जो है स्ट्रेस मैनेजमेंट में थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करते हैं, तो एक स्ट्रेस मैनेजमेंट स्किल जो आपने अपने करियर से सीखी हो, जो आप हमारे यंगस्टर्स को बताना चाहती हो कि किस तरीके से वो स्ट्रेस को हैंडल करें और अच्छे से अपनी लाइफ में एक बैलेंस मेंटेन कर सके towards a stress free and healthy life, because physical health में तो फिर भी हमें स्कार्स बॉडी के ऊपर नज़र आते हैं, डिजीजेज में भी हमें पता होता है कि खांसी है, ज़ुकाम है, क्या है, but mental health related problems में there are no scars on the body, it's just about the mind, how to control that.
Uh, Yashika, उसमें मुझे लगता है इम्पॉर्टेंटली जो मैंने इनिशियली कहा कि एक तो management is really very important. कोई भी अगर आप टाइम मैनेजमेंट के साथ में चीज़ें करते हैं तो एक तो वो भी आपके स्ट्रेस मैनेजमेंट को बहुत अच्छे से मैनेज करता है। एंड सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, आज की डेट में जो सोशल मीडिया है is a such a big, I would say कि सब एक इतना बड़ा, अ, बैरियर है फॉर अ पर्सन कि वो स्ट्रेस में बहुत आसानी से उसमें आ जाता है। इतना कुछ चलता है उसमें जो हमें नहीं भी देखना वो हम देखते हैं, जो हमारे लिए ज़रूरी नहीं भी है वो भी हम उसको देखते हैं, चाहे वो आप, अ, रील्स के माध्यम से, चाहे आप फेसबुक के माध्यम से, चाहे youtube के माध्यम से, you will find all kind of bad and good stuff. अब वो हमें चूज़ करना है, हमें गुड स्टफ देखना है या बैड स्टफ देखना है, उसमें हमारे सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है। अब once you choose a good things कि हमें इस तरह की चीज़ें देखनी है जो हमारे स्ट्रेस को कम करें, ना कि उसको और बूस्ट करें। तो उस तरह की चीज़ें अडॉप्ट करनी चाहिए। जैसे कि uh, मुझे लगता है the most importantly that yoga is a big tool to release your stress. अगर आप योगा रेगुलरली करते हैं, if you go for a walk regular basis पे आप जाते हैं, तो वो आपकी फिजिकल फिटनेस और मेंटल फिटनेस को बहुत अच्छे से मैनेज करता है। क्योंकि मैं खुद, मैं सिर्फ ये सुनी सुनाई बातों पे नहीं कह रही हूँ, क्योंकि मैं खुद ये मैंने experience किया है। uh, मेरे को भी माइग्रेन का प्रॉब्लम था and I I always find that yoga is a such a big word for me, जिसको वो जो योगा से हमेशा से मैं भागती थी। बट मुझे कई लोगों ने बोला कि आपको माइग्रेन है तो आप योगा किया कीजिए। Then I appoint one yoga teacher और डेढ़ महीने उन्होंने मुझे ट्रेनिंग दी उसकी, बिकॉज योगा सही तरीके से करना is really important when you need to breathe, when you need to release the breath, so बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। सो आई लर्न दैट और उसके बाद मैंने uh, उसको रेगुलर किया, डेढ़ दो साल मैंने रेगुलर किया, तो मैं उस uh, जो मेरा इशू था माइग्रेन का उससे मैं रिलीव हुई। प्लस जो मैंने कहा time management and as well as I do regular work, I do regular yoga. तो ये मेरा पर्सनल experience है कि if you follow these things and if you watch a good stuff then you will be relieve from the stress.
Very rightly said. इसमें से एक पॉइंट जो मैंने पकड़ा है सोशल मीडिया के बारे में, उसके ऊपर एक चीज़ मैं खुद भी कहना चाहूँगी कि सोशल मीडिया के ऊपर एक तो content, what you choose to see and what you not choose to see, दूसरा how do you want to portray yourself. ये आजकल एक बहुत बड़ी चीज़ हो गई है कि अगर इसने अपने आप को ऐसे पोर्ट्रे किया है तो मुझे भी अपने आप को वैसे ही पोर्ट्रे करना है, दैट इज़ परफेक्ट। मुझे अगर पंद्रह लाइक मिल रहे हैं, सामने वाले को पंद्रह सौ मिल रहे हैं, तो मुझे भी पंद्रह सौ चाहिए। अगर किसी के पोस्ट पर पंद्रह लाख है तो मैं कैसे पंद्रह लाख तक पहुँचूँ। That competition, that glam world जो एक तरीके से क्रिएट कर दिया जाता है, शायद ही आप अपनी पर्सनल life में कितने लोनली, कितने स्ट्रेस्ड या कितने अपने आप को मैनेज नहीं कर पा रहे होगे, पर अपने आप को आप सोशल मीडिया पे ऐसा पोर्ट्रे करना चाहते हो जैसे माय वर्ल्ड इज़ परफेक्ट, मेरे आसपास सब कुछ परफेक्ट है। एक वो हम जो कि रेस में पड़ जाते हैं। One thing that I would like to say कि ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि imagine fifteen people coming and telling you every day that you look pretty, तब आपको शायद वो पंद्रह लाइक भी बहुत ज़्यादा लगने शुरू हो जाएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट लगने शुरू हो जाएंगे आपकी life के अंदर। And now moving to my interconnected question which is a fun element. अभी तक हमने बहुत सारी सीरियस बातें करी हैं, तो मुझे लगता है थोड़ा सा हम लोग इस फन मोड में भी जाएं। Any fun memory from your college और school days that you still remember, still recall and would like to share?
I need to say कि जब हम छोटे थे तो उस टाइम पे, अभी आज की डेट में हम देखते हैं तो बच्चे टोटली फोकस्ड ऑन टीवी, मतलब everything you know all the time they spend on TV, either on mobile phone. Parents के लिए भी इट इज़ वेरी कन्वीनियंट कि if they are making some noise तो हमने फ़ोन पकड़ा दिया कि लो गेम खेल लो और विल गेट रिलैक्स। बट मुझे लगता है वो सबसे गलत चीज़ है from the parent side also, और अगर बच्चा वो चीज़ करता है तो उसको हमें रोकना भी चाहिए। जब हम छोटे थे तो उस टाइम पे हम देखते हैं कि जब हम बाहर खेलने जाते थे, so we always goes with the physical activities, physical गेम्स खेलते थे in spite of doing games and all, वो सब मोबाइल पे देखने की बजाय वो हम प्रैक्टिकली खेलते थे। सो वो बड़ा मज़ा आता था जब हम बाहर खेलने जाते थे। आई रिमेंबर एक uh, वो कंचे जो होते थे, वो कंचे वाला गेम हमने खेल खेलते थे। And because I was tall, तो जब भी हम खेलते थे वो, मतलब I always win that game. और वो सब बच्चे बोलते थे because she is tall और ये हमेशा जीतती है तो इसको नहीं खिलाना है। तो हमेशा मेरे को प्रायोरिटी नहीं मिलती थी कि उस गेम का मुझे वो हिस्सा बनाए। वो कहते थे हर बार ये जीत जाती है और हम हार जाते हैं तो हमें इसको नहीं खिलाना। So that is always being a fun part for me कि मुझे पता है मैं जा रही हूँ और मैं खेल रही हूँ तो मेरा जीतना तय है। So that was a fun part for me during childhood.
एक फ़न पार्ट हमारा भी होता था कि हम पार्क जब जाते थे, मेरे टाइम पे फ़ोन तो शायद वो बटन वाले फ़ोन आते थे, तो इतना कोई हम बस्ड आउट नहीं रहते थे कि हम वो फ़ोन ख़रीदें, फ़ोन यूज़ करें। मोस्टली फिज़िकल एक्टिविटी होती थी। फ़ोन तो धीरे धीरे डेवलप होते देखे हमने, टच स्क्रीन आया, सब आया, उसके बाद भी इतना इंटरेस्ट नहीं डेवलप हुआ उस चीज़ के अंदर क्योंकि नहीं था। We were more of a environment friendly people जो बाहर जाते थे। तो एक फ़न एलिमेंट मेरा ये था, हम जब पार्क जाते थे हम स्टैपू खेलते थे। तो स्टैपू में एक तो मैं हर बार जीत के निकलती थी, खो खो खेलते थे। इवन हमारे यहाँ पे बर्थडे पार्टीज़ में भी कल्चर था, म्यूज़िकल चेयर खेलेंगे, गेम्स खेलेंगे, बातें करेंगे, आपस में मिलेंगे जुलेंगे। And the most fun part for me in the park was जब वो आइसक्रीम वाले भैया आते थे, हम सारे भागते हुए बच्चे जाते थे, मेरा ऑरेंज, मेरा मैंगो, मेरा काला खट्टा, कोला, ये फ्लेवर वो फ्लेवर। तो those were the days I would say. अभी तो मोस्टली मैं जब देखती हूँ संडे को भी लोग दोपहर के एक दो बजे तीन बजे तक भी अपना आराम से घर के अंदर ही रहेंगे इन that one shell की प्राइम पे क्या देख ले, नेटफ्लिक्स पे क्या देख ले। I am not against watching that, but I am just saying कि एक वो मैनेजमेंट वाली चीज़ आ जाती है कि आप क्या चीज़ कितनी देखते हो। हर चीज़ एक लिमिट सेट टाइम तक अच्छी रहती है, उसके बाद excess of everything is wrong.
Absolutely.
So now taking this ahead, अभी हम लोगों ने इतनी बात करी बचपन की, यंगस्टर्स की, यूथ की, हैबिट्स की। So your one advice for youth in one sentence जो आप भी अपनी life में फॉलो करते हो और उन्हें भी देना चाहते हो।
I would say um, I always focused on and I always uh, uh, put my lines on management. If you are working anything, जैसा कि मैंने शुरू में भी कहा कि if you have a good management plus whatever the task you are doing it, खासकर अगर वो टीम वर्क है, आपने किसी से कोई काम करवाना है and you are working as a team leader. For example, मैंने किसी को काम दिया और मैंने दिया और उसके बाद मैं भूल गई कि ठीक है मैंने काम दे दिया, now let them, they have to do it. I always have a habit to follow up. Follow up करना किसी भी काम को लेके बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने फॉलो अप किया है तो डेफिनेटली यू विल सक्सीड। और अगर आप काम देकर भूल गए कि ठीक है मैंने अब यशिका को मैंने ये काम दे दिया and I think she will do it, if she is a smart enough she will do it. But there are an an kind of people, कुछ एवरेज भी होंगे, कुछ बिलो एवरेज भी होंगे, कुछ स्मार्ट भी होंगे, तो आप सबसे एक तरह की एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते। तो मेरा मानना है कि यूथ के लिए खासकर किसी भी तरह का, खासकर हम नई जॉब में जाते हैं, नए एनवायरनमेंट में जाते हैं, so that I have applied on my corporate experience also and as well as in a political system also, कि मैं कुछ भी काम अगर किसी को डेप्यूट करती हूँ तो मैं उसका फॉलोअप ज़रूर लेती हूँ। And I always tell everyone कि घंटे सभी को 24 मिले हैं, it's all depend on you कि आप उस टाइम का मैनेजमेंट कैसे करते हैं, उन 24 घंटों को आप कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि मुझे इतने बजे उठना है, इतने बजे वॉक करना है, इतने बजे खाना है, this is my personal time, this is my family time. So the time management is really very important with a follow up things.
Very important advice. हम प्लान्स तो बहुत बनाते हैं लेकिन हम उसको इनिशिएट किस तरीके से करते हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। मैंने खुद इस चीज़ को स्ट्रगल किया है आफ्टर कोविड कि किस तरीके से मैं अपनी रूटीन में वापस आऊँ, और मैं वापस आके दिखा पाई क्योंकि मैंने अपना एक टाइम टेबल बनाया, अपने माइंड को प्रिपेयर किया कि मैं किस तरीके से वापस सुबह उठना शुरू करूँगी, एक तरीके से काम को करना शुरू करूँगी, इन लाइन उसको लेके आऊँगी, घर भी बाहर भी। वो बैलेंसिंग मैनेजमेंट से ही आई थी वापस। So being a part of youth, I am saying this is very <laughs> important to the youth right now. Now moving towards my second last question, not the last, mm. Of course, आपके पूरा जो पॉलिटिकल करियर था as a deputy chairman, chairman, councillor, उससे पहले का भी तो स्ट्रगल रहा होगा, क्योंकि हम जब कुछ पोजीशन अटेन करते हैं तो उससे पहले भी हम बहुत मेहनत करते हैं, बहुत स्ट्रगल करते हैं टू गेट देयर। वो हमको एकदम से नहीं मिलता। तो उस स्ट्रगल के पार्ट में से कोई एक ऐसी चीज़ जब आपको ऐसा लगा हो कि अब नहीं हो रहा, बस मेरे बस की नहीं है, लेकिन उसके बाद भी आपने कहा हो कि नहीं मैं इतना तो आ गई हूँ, मुझे और थोड़ा करना चाहिए, let's try, let's do it, वो वाला एटीट्यूड आप अपने अंदर लाए होगे, तो वो एक मोमेंट के बारे में अगर आप कुछ SHARE करना चाहो और कुछ एक एडवाइस देना चाहो।
Since childhood my life was very struggling. Uh, my father, I lost my father when I was in sixth standard. Sixth standard में थे और फादर की डेथ हुई, he got a brain brain haemorrhage और we were having a big family, हम तीन सिस्टर्स थे, दो ब्रदर्स थे और I was the second one. तो उस समय लगा कि everything is finish now, because उनके टाइम पे बहुत लेविश life हम जीते थे और लगा कि once I lost him so I thought कि अब everything is finish. People start saying to my mother, you just take them to the home town, अब इन्हें वहाँ लेके जाओ, because how do you manage here. And somewhere my mother has took a stand कि नो, मैं बच्चों को पढ़ाऊँगी, यहीं रहेंगे, बच्चों को पढ़ाएँगे। And she got a government job फादर की जगह गवर्नमेंट जॉब मिली and we start struggling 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 then we were on a rented house. और उसके बाद फिर हमने धीरे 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 कुछ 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 हाउस होल्ड चीज़ें करके, प्लस मदर की सैलरी थी उससे वी टुक अ हाउस। और उसके बाद मेरी जो जर्नी शुरू हुई, I completed my twelfth, I completed my graduation and after immediately after graduation I start working. And because of I studied in a government school, it was really tough to get uh, a job because of the uh, weakness in a English, because we studied in a government school. तो ऑफकोर्स गवर्नमेंट स्कूल के अंदर आपका हिंदी मीडियम सारा चलता था, तो लगा है तो survival is very very tough, how to manage, how to get a job. दो तीन जगह गए, दो तीन जगह गए, रिजेक्शन हुआ। एंड आई थिंक कि life में रिजेक्शन भी बहुत ज़रूरी है टू मूव अहेड। रिजेक्शन हुआ तो लगा और अंदर से आया कि नहीं फिर और कुछ करना है। Then I start going to the libraries, I start reading a books, और बहुत मैं इस तरह से किताबें पढ़ती थी so that I can improve my English. और करते करते इवेंचुअली आई अचीव्ड। और उसके बाद I got a job. Then I after that I went for H R M B A, I have done it. So लगा कि नहीं थोड़ी पढ़ाई और ज़्यादा ज़रूरी है to get a good job. और uh, फिर एम बी ए किया मैंने सिम्बायोसिस से। और उसके बाद एक टर्न अप टर्न था मेरी life में। Then I got a good job, then I got a good husband, शादी हुई, अच्छी फैमिली मिली, अच्छी जॉब मिली, was in a good corporate, I was working with J K Tyres. Then उसके बाद धीरे धीरे करके फिर मैं चढ़ती गई, चढ़ती गई, सीढ़ियाँ चढ़ती गई। और बट और मुझे लगता है कि if you do a hard work, तो you know if you are doing a hard work and you working straight away, तो I think God is also there to help you. और वो चीज़ मुझे सामने से देखने को मिली and it is there in my case कि I always do a hard work और uh, ऊपर वाला मुझे देता ज़रूर है, बट हार्ड वर्क बहुत कराता है, but at the end of the day I will achieve. तो मेरे को वो एक पॉजिटिव चीज़ लगती है कि एट द एंड मुझे मिलना है और मुझे उससे उसको मेरे से हार्ड वर्क करवाना है, I will do that and I do the hard work. और उसके बेसिस पे मेरे को चीज़ें मैं अचीव करती गई, करती गई। And when I left a job I was getting two lakhs मेरी सैलरी थी इन हैंड जब मैंने इलेक्शन लड़ा 2017 में। I went for the election और एग्जैक्टली ट्वेंटी ईयर्स का मेरा experience रहा। 97 से आई स्टार्ट वर्किंग, मेरी ग्रेजुएशन पूरी होते ही, और 20 साल के बाद मैं कॉर्पोरेट से एकदम से सोशल इसमें पॉलिटिकल सिस्टम में स्विच किया। And my H O D told me, because I was thinking कि ठीक है अब कॉर्पोरेट का इससे क्या लेना देना, so my H O D said your corporate experience definitely will help you in your political career. जो मैंने उस बात को उस समय नहीं माना, मैंने कहा ऐसा कैसे हो सकता है, this is entirely different profile. But actually ऐसा हुआ कि जब मैं कॉर्पोरेट से पॉलिटिकल सिस्टम में आई, इलेक्शन लड़ी, जीती, and when I become a chairman of the corporation और डिप्टी चेयरमैन Standing Committee बनी, तो वो experience मेरा वहाँ काम आया। And I work like a corporate lady, I I don't work like a politician. मैं कॉर्पोरेट की तरह काम करती थी, फॉलो अप, फीडबैक, वो सारी चीज़ें लेना और काम उस ढंग से करना। So I always have a image in the corporate कि वो हमेशा ये लोग कहते थे कि मैम आप you are not a typical politician, you are a combination of corporate and a political system, जो मेरे करियर में मेरे को बहुत काम आया और उसका मुझे बहुत बेनिफिट मिला। And even till now I worked as a corporate plus political mix combination करके मैं काम करती हूँ, जिसका मुझे रिजल्ट भी मिलता है।
ये एक बहुत अच्छा experience था जो I think लोग रिपीट पे भी देखेंगे। ये मेरा पर्सपेक्टिव कहीं ना कहीं है कि बच्चे जो हैं ये डेफिनेटली ये सुन के इंस्पायर अगर ना हो तो यशिका का नाम बदल देना आगे, इससे तो आप इंस्पायर होगे ही होगे। आ, एक चीज़ इसमें मैं ये भी कहूँगी, it was a combination of your hard work and your faith. आपने अगर अपने ऊपर उस समय विश्वास न रखा होता तो शायद आप गिव अप कर देते, बट अगर अपने ऊपर आपने विश्वास रखा कि नहीं मैं कर सकती हूँ, कोई ना कोई तो वे आउट होगा, चाहे फिर वो पढ़ाई ज़्यादा करना है या अपने आप को मोटिवेट करना है या कॉन्फिडेंट रहना है अपनी चीज़ों को लेकर या मैनेजमेंट स्किल्स हैं, तो कोई ना कोई चीज़ तो आगे आपको लेके गई या फिर शायद सबका कॉम्बिनेशन आपको अपने life में आगे लेके गया। And then there was no looking back. एक मेंशन आपने अपनी मैरिज का भी किया था, that I got a good husband, तो मैरिड life से कुछ एक अच्छी मेमोरी और एक अच्छी एडवाइस।
मेमोरी तो ये है because he is a very supportive husband, very very supportive husband. और मेमोरी तो क्या कहूँ, till since I am married it's all memories and memories. It's मतलब एक के ऊपर एक लेयर बनती जा रही है of memories. So he is a very good supportive husband and I believe चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, we are always being complete when we are together. चाहे वो महिला पुरुष को सपोर्ट कर रही है, पुरुष महिला को सपोर्ट कर रहा है। It was a big decision for me to take कि when you are, I mean, when you are working and you are getting a good salary, good amount of salary, और उस समय पे जॉब छोड़ के इलेक्शन लड़ना, so that was a big decision because we are a middle class family और एक दो लाख की नौकरी छोड़कर पॉलिटिकल सिस्टम में जाना विद नो गारंटी कि आप इलेक्शन जीतेंगे या नहीं, तो मैंने वो स्टैंड लिया। I talk to my husband, I said can I go for it? So he said कि life में बहुत कम होता है जो हम चाहते हैं वो हम कर पाएँ। देयर आर सम सर्कमस्टांसेस, जैसे मेरी ज़रूरत थी, मेरी फैमिली की ज़रूरत थी कि मैंने नौकरी की क्योंकि फाइनेंशियल नीड थी, लेकिन that was not my choice, that was a need. मेरी चॉइस थी सोशल, मेरा चॉइस था कि मैं पॉलिटिकल सिस्टम में आऊँ या सोशल उसमें काम करूँ। And he was knowing it because I would have shared with him. So he said कि now you are getting opportunity to do that, तो डेफिनेटली यू शुड ट्राई, कोई बात नहीं। He was working, he is in a government department, so he said कि कोई इशू नहीं है बिकॉज हमको ऐसा फाइनेंशियल कोई इशू नहीं है कि इफ़ यू डोंट वर्क तो we will be a hand to mouth kind of a people. So he said कि बहुत कम होता है life में ऐसा चांस मिलना, तो you should try it. And I left a job and I tried for and I achieve the this thing also. So election लड़े। So is a very cooperative husband. और मुझे लगता है कि अगर फैमिली में आपका कॉपरेशन नहीं है, हस्बैंड सपोर्टिव नहीं है, so it is really very difficult to survive and to move forward.
तो वो लीप ऑफ फेथ जो आपने लिया वो पॉसिबल था आपके पार्टनर के सपोर्ट की वजह से कहीं ना कहीं, एंड वो बैकिंग, वो सपोर्ट मिलना लक की बात भी होती है, चॉइस की बात भी होती है बहुत लोगों के लिए, and you were made for each other. Now moving to the last question finally, जो कि फन एलिमेंट है, आपकी फिटनेस का राज, क्योंकि आप फिटनेस फ्रीक तो हैं वो हमें पता है, तो एक वो fitness mantra.
Fitness freak मैं हूँ डेफिनेटली, और it is in my nature by and large, not because not only for fitness, otherwise also कि I am very particular about anything, कि अगर if I decide something to do it, so I focused on that. कुछ भी है, चाहे वो पॉलिटिकल सिस्टम में है या फैमिली है, तो जो आपका एक बिहेवियर होता है, एक जो नेचर होता है, वो आपकी हर चीज़ में नज़र आता है। सो द सेम थिंग कि I am very much fitness freak, तो मुझे लगता है कि आप सोसाइटी को तभी कुछ दे सकते हैं जब आप खुद स्वयं से फिट हैं, आप खुद ठीक हैं, then only you work for the society. So वो मेरे माइंड में हमेशा ये चीज़ रहती है और मुझे लगता है हम ठीक हैं तो सब आपके साथ हैं, और आप ठीक नहीं हैं तो दो चार दिन सब सेवा करते हैं, पाँचवें दिन इवेंचुअली आपको खड़ा होना ही पड़ता है। So it is better that you focus on your health, और अगर आप हेल्दी हैं, हेल्दी आपका life है, मतलब इन ऑल वे, मतलब life भी हेल्दी होनी चाहिए और आपकी बॉडी भी फिट होनी चाहिए। सो, उसके लिए I always suggest and I always brief to each and every one, either is a youth or is a old person, anyone, you always do a yoga. Yoga is a very big thing that we would have seen in during corona, कि एलोपैथिक डॉक्टर्स ने भी सजेस्ट किया कि आपको योगा करना चाहिए, जिसका हमको कोरोना में बहुत लाभ मिला। एंड एज वेल एज आप अगर वॉक कर सकते हैं उसके साथ में, तो एक घंटा अगर आप वॉक डेली में कर रहे हैं तो कोई ऐसी चीज़ नहीं है, चाहे वो शुगर है, बीपी है, थायराइड है, ये तीन चार चीज़ें तो ऐसी हैं कि अगर आप रेगुलर एक घंटा वॉक करते हैं तो you will be away away from all this kind of disease. So fit रहना बहुत ज़रूरी है किसी भी प्रोफाइल में अगर आप काम करते हैं।
वेरी वेल सेड मैम। तो अब हर चीज़ का एक एंड लाइन जो मैं हमेशा देती हूँ, justdoit. चाहे वो फिटनेस हो, चाहे वो आपका करियर हो, चाहे वो स्ट्रेस मैनेजमेंट हो, चाहे वो गुड मेंटल हेल्थ हो, चाहे वो पॉजिटिविटी हो, चाहे फिर वो तुलसी जी की स्माइल हो, हर चीज़ के लिए हम एक ही चीज़ कह सकते हैं, justdoit. और आप सभी को पता है कि बिफोर एंडिंग द एपिसोड मेरा एक रिचुअल है जो मैं फॉलो करती हूँ, वो है मेरी दो चीज़ें। एक तो बहुत स्पेशल है ही, दूसरे से तो हम धड़कनें जोड़ते ही हैं। जो सबसे पहला स्पेशल एलिमेंट मेरा है वो है मेरी किताब, इश्क दा कलमा तू ही तू, ये मेरी किताब का नाम है।
ओके, ओके,
So here is the book. एक मेरा खुद का रीडिंग इंटरेस्ट भी था, मैं इसके बारे में क्या कहूँ कि मैंने क्यों लिखा, कैसे लिखा। कोविड के दौरान लिखा, एक डेढ़ साल इसे लिखने में लगा, फिर सिक्स मंथ्स के अराउंड पब्लिकेशन में लगा। तो ये मेरे दिल का एक टुकड़ा है जो मैंने कोविड में लिखा था, with all the experiences and everything, जो मैं आपको देना चाहूँगी।
Thank you.
And to read and review it.
Sure, sure. I will give you definitely a review.
And now मैंने आप सबसे कहा था हम धड़कनें जोड़ते हैं, आप सबको पता होगा ग्यारह एपिसोड्स की हिस्ट्री है, ये कोई सरप्राइज़ नहीं है, बट हाँ।
खुद पे है यकीन, अनजान है राही। हम
तो आज के एपिसोड में हमने ऑफ कोर्स बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ जाना, बहुत कुछ समझा। तो उसको प्रोसेस करने के लिए आपको जितना टाइम चाहिए उतना टाइम मुझे अगला एपिसोड लाने के लिए चाहिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में एक नई कहानी, एक नए किरदार के साथ। तब तक keep watching beats of life with Yashika and Yashika's vlogs, and don't forget to like, share and subscribe.
चल पड़े हैं, रास्ते खुलते गए, मंजिलें मिल रही हैं, अजनबी जुड़ते गए। ओ, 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 आज यहाँ बातें होंगी जो कल बनेगी मिसाल। हाँ, कल ये बातें लिखेंगी किसी का सफर। करना है कुछ ऐसा जिसके रह जाएंगे निशान। एक दिन करीब होगा ये खुला अंबर। हम तो चल पड़े हैं, रास्ते खुलते गए, मंजिलें मिल रही हैं, अजनबी जुड़ते गए।
तो आइए चलते हैं ज़िंदगी की कुछ कही अनकही कहानियों के सफ़र पर। धड़कन ज़िंदगी की, beats of life with Yashika.